सबको नमस्ते। तो कबीर जी के शब्दों पे विचार करेंगे। सुख में सुमिरन ना किया, दुख में करते याद, कहे कबीर ता दास की, कौन सुने फरियाद। तो कबीर जी कह रहे हैं कि जिन्होंने सुख में सुमिरन नहीं किया, तो पहले तो हम ये समझेंगे कि सुख क्या, सुख किसे कहते हैं हम, हमारे लिए आमतौर पे सुख किसे कहते हैं और हमारे लिए दुख क्या होता है। और फिर हम बात करेंगे कि सुमिरन का मतलब क्या। सुख में सुमिरन ना किया, दुख में करते याद, कहे कबीर ता दास की, कौन सुने फरियाद। तो हमारे लिए सुख होता है कि जब हम भली भांति एक सो कॉल्ड जो हम नॉर्मल जीवन कहते हैं जिसे, वो चल रहा है, उसे हम सुख कहते हैं। खाने पीने को है, पहनने को है, आसपास परिवार है, पैसा है, उसे हम सुख कहते हैं। तो कबीर जी कह रहे हैं कि अगर जो सो कॉल्ड तुम्हारा जो नॉर्मल डे टू डे दैनिक जीवन है, उसमें उसे अगर तुमने सार्थक तरीके से जीना नहीं शुरू किया, एक सही जीवन की शुरुआत नहीं हुई, तो जब दुख आएगा, सुमिरन मतलब सही जीवन। सुमिरन का ये मतलब नहीं है कि मैं एक तरफ से अपने गलत काम, गलत तरह का जीवन, गलत तरह का आचरण करता रहूँ और दो घंटे जाके या पाँच मिनट जाके मंदिर में भी बैठ जाऊँ, उसे सुमिरन नहीं कह रहे कबीर। कबीर का सुमिरन है एक सार्थक जीवन, एक जीवन जो ईगो के लिए नहीं जिया गया हो, एक जीवन जो सही उचित कर्म के लिए जिया गया हो, कि मेरे लिए यहाँ उचित कर्म क्या है। उचित जो भी कर्म है वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, वो दूसरे बंदे के लिए भी उचित ही होगा। तो हमारा जो आमतौर पे जीवन होता है उसमें हम उचित कहाँ देखते हैं? हम तो ये देखते हैं कि मेरा मन मानना चाहिए, कि मेरा मन कह रहा है तू ये कर तो तू ये कर, और मेरा मन नहीं कर रहा तो तू फिर उन चीज़ों से दूर रहे। तो हम ऐसे एक अत्याचार वाला जीवन जीते हैं। तो कबीर जी कह रहे हैं कि अगर आपने सो कॉल्ड जो नॉर्मल जीवन जब आपका चल रहा है, जब दुविधा, दुख, अब आपत्ति किसे कहते हैं, दुख किसे कहते हैं? हमारे लिए दुख वो होता है जो ये सब जो मैंने सुख माना हुआ है, जब इसमें कुछ बाधा पड़ने लगे तो उसे हम दुख कहते हैं। मैंने सुख माना हुआ है पैसे के आने को, तो जब पैसा नहीं आएगा तो मैं दुखी हूँ, मेरे लिए वो दुख है। मैंने सुख माना हुआ है घर परिवार को, तो अगर घर परिवार में किसी की तबीयत खराब तो मैं दुखी, मेरे लिए दुख।
मैंने सुख माना हुआ है शरीर को तो शरीर में आपत्ति, आपदा, इसका मतलब मेरे लिए दुख। मैंने सुख माना हुआ है शादी और गृह गृहस्थी को, अगर वहाँ पे कोई आपदा, आपत्ति आ गई तो मेरे लिए दुख। तो जो जिस, जिसको हमने जीवन माना हुआ है, सुख माना हुआ है, वहाँ जब कटाक्ष होता है, वो चीज़ जब ठीक नहीं चलती तो वो हमारे लिए दुख होता है। तो कबीर जी कह रहे हैं कि अगर जब तुम्हारा जीवन तुम्हारे हिसाब से ठीक चल रहा है, रहने पीने खाने को सब कुछ है तुम्हारे पास, तब अगर तुम एक राइट एटीट्यूड से जीवन जीना नहीं शुरू करोगे, एक सही उचित दिशा का जीवन, सार्थक जीवन, भोग विलास, कंजम्पशन, you know accumulation, उसका जीवन नहीं कि बस मेरे लिए इकट्ठा होता रहे, लालच, you know हवस, वासना, वासनाओं से भरा जीवन एक उचित जीवन किसी के लिए भी नहीं हो सकता। तो कबीर जी कह रहे हैं कि अगर तुमने तब एक सही सार्थक जीवन शुरू नहीं किया तो अब जब आपत्ति आएगी, दुख आएगा, तब एकदम से कुछ चमत्कार नहीं होने वाला कि तुम बचा लिए जाओगे। अगर अशांति का जीवन ही चले जा रहा है और वासनाओं में जब तक हम लिप्त रहते हैं, हम जब तक एम्बिशियस, ग्रीड, डिजायर्स जब तक इनको फॉलो करते हैं, एम्बिशंस को, ग्रीड को, डिजायर्स को, ईगो को, तब तक हमारा एक जीवन अशांत जीवन ही रहेगा। तो एक अशांति का जीवन जब चले जा रहा है, चले जा रहा है, और जब आपत्ति आ गई, दुख आ गया, तो एकदम से तुम बोलो कि मुझे शांति मिल जाए तो मिलेगी नहीं, नहीं मिलेगी। और एक ऐसा व्यक्तित्व, एक ऐसा साधक, एक ऐसा इंसान जो आमतौर के जीवन को, दैनिक जीवन को उचित से उचित करने की कोशिश करता है, उसको ऊँचे से ऊँचे उसकी संभावना की तरफ ले जाने की कोशिश करता है, अब उसके लिए कुछ दुख बचा नहीं, उसके लिए दुख बचा नहीं। दुख हमारे लिए तब होता है जब कोई भी चीज़ मेरी मेंटल ओपिनियंस और रिजिडिटी के अगेंस्ट जाती है कि स्वास्थ्य ही सुख है, तो जब बीमारी आई वो मेरे लिए दुख हो गया। अब जब मैंने अपने मन में कोई भी धारणा नहीं धारण की हुई, कोई भी धारणा को अपने ऊपर ओढ़ा नहीं हुआ, अब जब बीमारी भी आती है और मेरा एक एटीट्यूड जीवन के प्रति ठीक है, एक ऐसा एटीट्यूड है कि चाहे कोई भी सिचुएशन आए मैं उससे सीखूँगा, ये मेरा एटीट्यूड है। चाहे चाहे कोई भी दुविधा पड़े, मेरा कर्म है, मेरा फर्ज है उससे सीखना, उससे बेहतर, बेहतरी की तरफ जाना, उच्चतम से उच्चतम की तरफ जाना, किसी भी सिचुएशन का यूज करके। तो अब मेरे लिए दुख दुख नहीं रहा। जो आमतौर के लोगों के लिए दुख हो जाता है, अगर बीमारी है किसी के घर में, तो वो आमतौर के जीवन में हमें बड़ा डिस्टर्ब करती है, अरे बीमार हो गया, बीमार हो गया, क्या हो गया।
लेकिन अब मेरे लिए बीमारी भी दुख नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने बीमारी को भी अपना एक ज़िंदगी जीने का ज़रिया, ज़िंदगी को समझने का ज़रिया, ज़िंदगी में आगे बढ़ने का ज़रिया बना लिया है कि अब ये बीमारी मुझे क्या सिखा रही है, मेरे मेरे में क्या क्या है जो मैं अपने में बेहतर कर सकता हूँ, कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनमें मैं अभी भी चूक जाता हूँ। तो अगर कोई इंसान, कोई साधक सुख के समय, सो कॉल्ड जब जीवन ठीक है, उस समय एक राइट एटीट्यूड, सही दिशा में, उचित दिशा में जीवन जीना, सार्थक जीवन जीना शुरू करता है, भोग विलास वासनाओं का जीवन नहीं, उनको समझने का जीवन कि मुझे वासना से मिलता क्या है, मुझे ग्रीड से, एम्बिशन से क्या मिल रहा है ऐसा, और वो क्या रियली में मिल रहा है। तो जब हम एक समझदारी का जीवन शुरू करते हैं तो फिर दुख की कोई बात ही नहीं रह जाती। फिर ऐसा नहीं है कि मैं दुख में भी सुमिरन कर पाऊंगा, फिर मेरे लिए दुख रहेगा नहीं। एक सार्थक जीवन वो जीवन है जिसमें दुख की कोई जगह नहीं है, जिसमें बस सीखना ही सीखना है, बेहतरी ही बेहतरी है। चाहे कुछ भी हो जाए जीवन में, मुझे बस समझ के साथ आगे बढ़ते जाना है और कुछ ना कुछ सुंदरता की तरफ अपने आप को बढ़ाते चले जाना है कि अच्छा, इससे मुझे क्या पता लगा, इस सिचुएशन से मुझे क्या पता लगे कि मुझे, मैं अभी भी इन चीज़ों के बारे में बहुत सोचता हूँ या अभी भी बहुत कमज़ोर हूँ, अभी भी बहुत डर है। तो इन सब को रॉ मटेरियल बनाना है अपनी प्रोग्रेस का, ग्रोथ का। तो कबीर जी कहते हैं, कबीर जी ये नहीं कह रहे कि जो सुख में सुमिरन कर लेगा उसको दुख में भी कर पाएगा। जो सुख में सुमिरन करता है, जो सही दिशा से, सही उचित दिशा से, दिशा की तरफ जीवन को लेके जाता है, उसके लिए फिर दुख दुख रहता नहीं है और ना ही उसके लिए कोई सुख है। एक उदासीनता की भावना की बात की जाती है। जो संत महापुरुष है वो अपने को नाम देते हैं उदासीन हो गए। तो उनको पता लग गया कि ना सुख से मुझे फायदा है और ना दुख से मुझे घाटा है। दुख और सुख एक ही तल के हो गए, अब मैं उससे कहीं दूर जाके बैठ गया। तो क्या ये हमारी संभावना है? क्या हमारे दैनिक जीवन में ये हमारी एक संभावना है कि सुख हो या दुख, सो कॉल्ड, मुझे तो बस जीवन में आगे ही बढ़ते जाना है, अपने आप को बेहतर ही बेहतर बनाते चले जाना है, तपा तपा के आग में। जो भी उपस्थिति आती है, जो भी सिचुएशंस आती हैं जीवन में, उनको हमने यूज़ करना है अपने आप को तपाने के लिए। तप की बात की जाती है, तप बहुत ज़रूरी है। बिना तप के कोई भी चीज़ सुंदर सार्थक नहीं हो सकती। तो क्या मैं अपने आप को तपाने के लिए इस जीवन की फर्नेस में, life is like a furnace, उसमें अगर मैं जब तक तपूँगा नहीं, तब तक मैं सुंदर कैसे होऊँगा? तो कोई भी कोई भी सिचुएशन आ जाए जीवन में, मुझे तो बस उसका इस्तेमाल करके अपनी बेहतरी की तरफ़ आगे बढ़ते जाना है। अब ऐसे इंसान को कोई रोक नहीं सकता। कबीर जी कहते हैं राम मिले थाने कौन हटके। One who has truth, one who has a right direction to his life, nobody can stop it. Nobody can stop that person. No so called bad situation can stop that person. तो जितना भी जीवन जिया जाएगा वो एक सुंदर जीवन होगा, वो एक गहरा जीवन होगा, वो एक उच्च जीवन होगा, निम्न कोटि का जीवन नहीं होगा। तो हमारी भी, हम सबकी ये संभावना है और आ, हम जो जो हम में से तैयार हैं, जो इस पथ पे चलने के लिए तैयार हैं, उनको आगे कदम बढ़ाना ही चाहिए। चाहे कितना भी फिसलेंगे हम घबराएँगे नहीं, हम बस आगे कदम बढ़ाते जाएँगे और जीवन की हर परिस्थिति का बिल्कुल एक सही इस्तेमाल, सार्थक उसका जो उपयोग है वो करेंगे। वो जो बताने आई है, वो जो समझाने आई है कोई भी स्थिति, उसका हम उपयोग करेंगे और आगे बढ़ते चले जाएँगे। तो ये कबीर कह रहे हैं, सुख में सुमिरन ना किया, दुख में करते याद, कहे कबीर ता दास की कौन सुने फरियाद। तो हमें सुख और दुख दोनों से ही परे रहकर जीवन जीना है। ना सुख मायने रखता है ना दुख, जो मायने रखता है वो है बढ़ोतरी, वो है उच्चतम से उच्चतम हमारी संभावना हर क्षण में, हर पल में, our highest possibility at every moment.